Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. Delhi police की कार्यशैली को लेकर काफ़ी समय से अंगुलियाँ उठती रही हैं, पर जामिया मिल्लिया इस्लामिया की घटना के बाद उसकी निष्ठा पर भी सवाल उठने लगे। अब दिल्ली उच्च न्यायालय ने कह दिया है कि जामिया मिल्लिया मामले में पुलिस का तरीका पेशेवराना नहीं था। नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में चल रहे आंदोलन के दौरान एक रात दिल्ली पुलिस ने जामिया मिल्लिया इस्लामिया परिसर में घुसकर विद्यार्थियों की बर्बरता पूर्वक पिटाई की थी। उसमें लाइब्रेरी में अध्ययन कर रहे विद्यार्थियों, छात्रावास में रह रही लड़कियों तक पर लाठियाँ बरसाई गई थीं। उस घटना की अनेक तस्वीरें सोशल मीडिया पर प्रसारित हुई, मीडिया में भी आई। स्वाभाविक ही पुलिस के इस रवैये से जामिया के विद्यार्थियों के साथ पूरे देश में आक्रोश उभरा था और उस कार्रवाई को लेकर तरह तरह के सवाल उठने शुरू हो गए थे। इस घटना की जाँच के लिए विशेष जाँच दल गठित करने की मांग उठी। अदालत में इसकी गुहार लगाई गई। उस घटना पर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने संज्ञान लिया था। उसकी रिपोर्ट के आधार पर ही उच्च न्यायालय ने ताज़ा टिप्पणी की है। जामिया मिल्लिया परिसर में पुलिस के घुसने को लेकर सबसे पहला सवाल तो यही उठा था कि वह किसकी इजाज़त से परिसर में घुसी थी। वहाँ की कुलपति ने भी यह गंभीर सवाल उठाया था। पुलिस ने न सिर्फ़ छात्र छात्राओं से मारपीट की, बल्कि विश्वविद्यालय की संपत्ति को भी काफ़ी नुकसान पहुँचाया था। विश्वविद्यालय परिसर स्वायत्तशासी होते हैं और उनमें वहाँ के प्रशासन की अनुमति के बगैर पुलिस का प्रवेश वर्जित होता है। यह दुनिया भर का नियम है। दिल्ली पुलिस इससे अनजान नहीं मानी जा सकती।
जामिया मामले में पुलिस ने विश्वविद्यालय प्रशासन से इजाज़त नहीं ली थी। जब यह सवाल उठा तो उसकी दलील थी कि वहाँ कानून व्यवस्था का मामला गंभीर हो गया था, इसलिए उसे प्रवेश की इजाज़त लेने का समय नहीं था। मानवाधिकार आयोग ने भी कहा है कि वहाँ कानून व्यवस्था का मामला था, जिसे अतिरिक्त महान्यायवादी ने अदालत के सामने उद्धृत की करते हुए पुलिस के परिसर में प्रवेश को उचित ठहराने का प्रयास किया, पर अदालत ने इस आधार पर पुलिस को निर्दोष मानने से इनकार कर दिया। सवाल सिर्फ़ परिसर में घुसने का नहीं, उसके पूरे रवैये का है। यह सवाल अब भी बना हुआ है कि आखिर पुलिस का असल मकसद क्या था। यह ठीक है कि नागरिकता संशोधन कानून को लेकर देश भर में आंदोलन उठ खड़े हुए थे और जामिया में कुछ अधिक ही तीखा विरोध हो रहा था, पर उससे निपटने का यह तरीका कतई उचित नहीं ठहराया जा सकता कि पुलिस रात के अंधेरे में विद्यार्थियों पर बर्बरतापूर्वक हमला कर दे। उस घटना में कई विद्यार्थी गंभीर रूप से घायल हुए थे। दंगों के वक्त भी जब भीड़ उग्र होती है, पुलिस से अपेक्षा की जाती है कि वह किसी प्रकार के जान माल का नुकसान न पहुंचाते हुए उस पर काबू पाए। इसके लिए पुलिस को बाकायदा प्रशिक्षण दिया जाता है। जामिया में तो ऐसी कोई स्थिति नहीं थी कि पुलिस को अपने बचाव में बर्बरतापूर्वक लाठी चलानी पड़े। उसमें छात्राओं तक का लिहाज न किया। आखिर उसने ऐसी रणनीति क्यों बनाई? जामिया की घटना ने दिल्ली पुलिस को अनेक सवालों के घेरे में ला खड़ा किया है। स्टॉप।